तूटने से जो तबाही देखने को मिली है दो तस्वीर आप देख सकते हैं सुवच राहत बचाव कार अभी भी वहाँ पर जा रही है और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं किस तरीके से जो आईटी पीपी के जवान है वो लगातार रैस्क्यू ऑपरेशन कर रहे हैं वहाँ क्या है दो तस्वीर आप देख सकते हैं किस तरीके से आप देख सकते हैं कि लगातार सुरक्षित्य जो लोग जो तर्न को बहर निकाला रहा है तो रात बड़ी खबर में हम इस तरीके से जवानों द्वारा अपनी लगाता जो राहत बचावकार है जो राइश को ऑपरेशन वहां पर किया जा रहा है लगातार कई लोगों को वहां से अभी तक बाहर निकाला जा चुका है और तस्वेरे भी आप देख सकते हैं और नेटवर्क 10 की टीम से भी जवानों को सेल्यूट किया जाना चाहिए क्यों कि लगातार नेटवर्क 10 की टीम भी इनको सेल्यूट करती है क्योंकि सुबह से ही रहां पर रैस की ऑपरेशन जा रही था और राहत बरी खबर भी है क्योंकि लगातार उनको सुलक्षित जो लो लगातार मापके बाइस आप्रेशन जा रहे हैं तो ऐसे मैं जामाजों के जज़बे को हम सलाम करते हैं नेट अट की पूरी टीम उनको सलाम करती है क्यूंकि लगातार वहां से जो भी मल्वे में फसे लोग हैं जो इस तबाही देख सक्थ हुई थी और आप देख सकते हैं कि तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से जवान जो हैं वो जो मलवें फसे लोग हैं उनको बाहर निकाल रहे हैं तो काफी राहत बरी खबर है और उनको सैल्यूट हम करते हैं उनके जजबे को हम सैल्यूट करते हैं क्योंकि कई लोग अभी वालों में फसे हुए करी लोग अभी भी लाप बता हैं ऐसे में उनके द्वारा जो तस्वीर आप देख सकते हैं जो बाहर उनको सुरक्षित निकाला जा रहा है तो यह काफी काफी तारी तस्वीर निकल कर सामने आ रहे हैं और सलाम हम उनके जजबे को करते हैं क्योंकि लगातार सुबह से ही वहाँ पे मुस्तेदी से जवान लगातार अपनी रैस्क्यू ऑपरेशन को जारी रख रहे हैं अभी तस्वीर निकल कर सामने आ रहे हैं उसमें लगातार जो भी लोग मल में फसे हुए उनको लगातार बाह बहुत बहुत कारें निंगे द्वार किया जा रहे लेक्राइब आप देख सकते हैं सक्रीन पर इन जाम बंता है क्योंकि इनके द्वारा सुरक्षित बाहर कई जो लोग मलमें फसेते उनको निकाला जारहें अभी भी रैस्क्यूय operation वहां पर जारी है तो तस्वीर आप तक हम पहुंचा रहे हैं देख सकते हैं कि इस तरीके से मलवे में जो फसा एक युवक है उसको जामबाज़ द्वारा बाहर निकाला जा रहा है और सुरक्षित बाहर निकाला जा रहा है तो लगातार ताजय अप्डेट अगाम तब पहुंचा रहे हैं तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जवानों द्वारा सुरक्षित एक र्यक्ति को बाहर निकाला जा रहा है और इनके जजबे को हम सलाम करते हैं क्योंकि सुबह से यह तबाही वहां पर देखने को मिल रही है लगातार आइटीपीपी के जवान देश के जवान अपना राहल बचाव कारेशा रहे हैं